गोपालगेज में बच्चा-चोरों के आतंग से परिशान्ग पुलिस ने गिरों के तीन सदस्यों को गिरफतार कर लिया है। मिरगेज पुलिस ने बच्चा-चोरों की गिरफतारी के बाद बड़ा खुलासा किया है। हड़िपो आनंद मोहन गुपता ने बताया है कि मतिहानी नैन गाउं में बीते 16 अगस्त को दर्वाजी पर खेल रहे मासूम रिशप कुमार को चोरी करने के बाद एक लाक रुपिय में बेचने की योजना थी लेकिन पूलिस के दवाव में चोरों ने दूसरे ही दिन थावे जक्षन पर बच्चे को छोड़ कर फरार हो गयते हैं पुलिस ने टेक्निकल जाच की मदद से तीनों आरूपियो को गिरफतार कर लिया है तीनों आरूपियो की पहचान उचका गाउथाना चेतर के बलेशरा गाउन निवासी धीरज कुमार चोधरी शाहिल कुमारी आदो और करर तथा साखे गाउं के निवासी संदीब कुमार शर्मा की पत्नी समीता कुमारी के रूप में की गई है एजडिपयों ने बताए कि गिरफतार आरूपियों के पास से अपरादिक इतिहास खंगाला जा रहा है और इनके पास से मोबाइल फून और कैस भी बरामद हु से चोविस घंटे के अंदर हम लोग बच्चे की बरामदगी कर लिए कि तत्पस्चात मान वे सुचना तक्निकी साक्ष एवं अन सुचना के अधार पर दो ब्यक्ति एवं बच्चे खईदने वाले महला की पाचान हुई जिसे ब्यपतार क्या जा है इसे जेल है गया है इन लगतार बढ़री बच्चों की चोरी के घटना से लोग भी दैश्यत में है आपको भी अलाट रहने की ज़रूरत है खबर यूटूब पर देख रहा है तो सब्सक्राइब कर लिए फेस्बूक पर देख रहा है तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करेगा अगर आपको ये सब लेना हो तो जाना होगा गोपाल गेंच के जंगलिया मोड के पास रेमन शोरूर के उपर फर्स्ट प्लोर पर ये सबी मैटेरियल उचीत दामों में उपलब्ध है